Hello children, this is Farha Sayyed, your English teacher, and today I am going to explain you the first chapter of Standard 8th English NCERT book. The lesson is the best Christmas present in the world. World की सबसे बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट। तो यहाँ पे पहले जो बिफोर, बिफोर यू रीड में जो है वो आप लोग को डेट्स दी गई है, वो डेट्स के बारे में मैं बा-, आपको बाद में बताऊंगी। तो हम लेसन रिफ़र करते हैं चा-, अ, part 1। I spotted it in a junk shop in Bridport, a roll top desk. Bridport में, ब्रिजपोर्ट एक जगह का नाम है, वहाँ पे, अ, ऑथर जो है उन्होंने एक junk shop, junk shop means कबाड़ी की जो दुकान होती है, वहाँ पे उन्होंने देखा। क्या देखा? ए रोल टॉप डेस्क देखा, एक डेस्क देखा उन्होंने, roll top. The man said it was early nineteen century and oak. और जो बेचने वाला था उन्होंने क्या बोला कि ये जो एट नाइनटीन सेंचुरी के पहले का है और ओक से बना हुआ है, लकड़े से, ओक का जो लकड़ा होता है उससे बनाया गया है। आई हैड वांटेड वन, और मुझे व-, एक चाहिए था, but they were far too expensive, लेकिन वो बहुत ही एक्सपेंसिव था। एक्सपेंसिव मीन्स बहुत महंगा था। This one was in a bad condition, the roll top desk in several pieces, one leg clumsily mended, scorch marks all down one side. और, और दूसरा जो उन्होंने देखा रोल टॉप डेस्क जो था वो बहुत ही बैड कंडीशन में था और उसके सेवरल पीसेस हो चुके थे। सेवरल पीसेस मीन्स कई पीसेस हो चुके थे। वन लेग क्लिम्सली मेंडेड, और उसका एक लेग जो था वो चार पाई का जो होता है उसमें से एक जो लेग था उसका बहुत ही क्लिम्सली मेंडेड, यानी उसको बहुत, यानी, अ, बुरी तरीके से उसको, अ, मैंडेट किया गया था, उसको बनाया गया था, रिपेयर किया गया था। Scorch marks all down one side, और उसके ऊपर स्कॉर्च मार्क्स थे। स्कॉर्च मार्क्स मीन्स जले हुए मार्क्स भी थे। It was going for a lit-, very little money, और वो बहुत ही कम कीमत में, कम दाम में जा रहा था, मीन्स बिक रहा था। I thought I would, uh, I could restore it, और उ-, उन्होंने सोचा कि मैं ये ले लूँ और उसको मैं रिस्टोर करूँ। रिस्टोर मीन्स रिपेयर कर लूँगा। It would be a risk, a challenge, but I had to do, I had to have it. ये कभी रिस्क भी हो सकता है या फिर चैलेंज भी हो सकता है, लेकिन ये मुझे करना है। I paid the man and brought it back to my work room at the back of the garage. और वो उसको पैसा दिया, उन्होंने पे किया, उस मैन को ख़रीद कर लाए और उन्होंने अपना वर्क रूम जो है बैक साइड में, जो गैरेज के बैक साइड है, वहाँ पे उन्होंने रखा उसको। और I began work on it on Christmas eve, और उन्होंने क्रिसमस की जो छुट्टियाँ थी तब उन्होंने उसको उस टाइम पे वर्क करना उस पर स्टार्ट कर दिया, रिपेयर करना उसको। I remove the roll top desk completely and pulled out the drawers. उन्होंने पूरी तरह, पूरी तरह से रोल टॉप डेस्क को कम्प्लीटली पुल कर लिया है और, और ड्रॉयर्स जो है वो खींच खींच कर उन्होंने ओपन कर दिए। The veneer had lifted almost everywhere उसमें से विनीर जो है वो निकल चुका है। लिफ्टेड मीन्स निकल चुका है। विनीर मीन्स सनमाइका जो बोलते हैं फर्नीचर पे जो आता है टेबल्स पे चेयर्स पे सनमाइका लगाया हुआ होता है, वो उन्होंने उस पे से कम्प्लीटली लिफ्टेड देखा। It look like water damage to me और उनको ऐसा लग रहा था कि ये पानी की वजह से डैमेज हो चुका है। Both fire and water had clearly taken their toll on this desk और ऐसा लग रहा था कि पानी ने और आग ने जो है क्लियरली अपना अपना वर्क कर दिया है उस डेस्क में। The last drawer was stuck fast और लास्ट ड्रॉयर जो था, तीन ड्रॉयर थे उसमें रोल टॉप डेस्क में, उसमें से लास्ट ड्रॉयर जो था वो बहुत ही स्टक हो चुका था। मीन्स खुल नहीं रहा था इजीली खुल नहीं रहा था। I tried all I could to ease it out gently और उन्होंने जेंटली यानी आराम से, आहिस्ता से खोलना चाहा, लेकिन वो नहीं खुल पाया। In the end I used brute force और एंड में उन्होंने ब्रूट फोर्स किया मीन्स उसको फोर्सफुली खींचना चाहा। I I struck it sharply with the with the side of my fist and the drawer flew open to reveal a shallow space underneath a secret drawer. और उन्होंने उसको फोर्सफुली ओपन किया और ओपन करने के बाद उन्होंने क्या देखा कि वो ड्रॉयर के अंदर एक और चीज़ है और वो एक सीक्रेट ड्रॉयर है उसमें साइड में उसके। There was something in it there I reached it and took out a small black tin box और उन्होंने उसको ओपन किया और उसमें देखा कि एक स्मॉल टिन बॉक्स भी है जो cello taped on the top of it was a piece of line paper और उस स्मॉल बॉक्स पे टिन बॉक्स पे जो है वो सेलो टेप सेलो टेप लगी हुई है और टॉप में जो है वो एक लाइन नोट का पेपर जो है लाइन वाला उस पर कुछ लिखा हुआ है। On it a shaky on it in shaky handwriting shaky handwriting means हिलते हिलते लिखना, हिलते हुए हाथों से लिखा गया है उसके ऊपर। और उसमें क्या लिखा था? जिम्स लास्ट लेटर जिम का वो लास्ट लेटर था received January twenty five nineteen hundred and fifteen और वो रिसीव किया गया था, कब किया गया था? नाइनटीन हंड्रेड एंड फिफ्टीन में ट्वेंटी फाइव जनवरी को। To be buried with me when the time comes और उसमें ऐसा लिखा गया था कि जब मेरा वक्त आए तब उसको मेरे साथ में बरी कर देना, मेरे साथ में दफन कर देना। बरी मीन्स दफन करना। I knew as I did it was it that it was wrong of me to open the box और मुझे पता है कि अगर मैं ये बॉक्स ओपन करूँ किसी की सीक्रेट को, ये अच्छी बात नहीं है। But curiosity got the better better of scruples लेकिन क्यूरियोसिटी क्यूरियोसिटी मीन्स हमको किसी भी चीज़ को अगर मना करते हैं तो वो हमें जानने की बहुत अच्छा लगता है हमको वो चीज़ को कि भाई ना, मना किया गया तो हम करके ही रहेंगे, उस चीज़ को जान के रहेंगे। तो उसको भी एक ऐसी क्यूरियोसिटी आई।
got the better of my scruples. Scruples means ऐसी फीलिंग कि भाई करूँ कि ना करूँ, ऐसा डबल फीलिंग्स हो रहा था उनको। आई इट यूजुअली डज और अदर नेक्स्ट उन्होंने कर ही लिया उसको। Inside the box there was an envelope और वो बॉक्स के अंदर जो था वो एक एनवेलप था, उस पर एक एड्रेस लिखा गया था, Mrs Jim Macpherson, twelve Copper Beeches, Macpherson, Mrs Jim Macpherson जो है वो नेम है। ट्वेल्व कॉपर बीचेस ब्रिडपॉट जो है, मैंने आपको पहले बताया कि ब्रिडपॉट एक जगह है इंग्लैंड में, वहाँ का ये एड्रेस है डॉर्सेट का। I took out the letter and unfolded it और उन्होंने वो लेटर को बाहर निकाला और उसको अनफोल्डेड मीन्स खोल कर पढ़ा। It was written in with written in a pencil और वो पेंसिल से लिखा गया था and dated at the top और उस पर टॉप पे मीन्स ऊपर की साइड पे डेट दी गई थी twenty six December nineteen hundred and fourteen, twenty six December nineteen hundred fourteen की डेट दी गई थी। तो चिल्ड्रन फर्स्ट पार्ट हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है। कॉम्प्रिहेंशन चेक पे जस्ट आप रिफ़र करिए, मैं आंसर आपको बता रही हूँ। What was the author, what did the author find in a junk shop? Junk shop में ऑथर ने क्या ढूंढा? तो it was a small tin box. What was it? A small tin box. Then two number, what did he find in a secret drawer? और सीक्रेट ड्रॉयर में क्या था वो? सॉरी चिल्ड्रन, फर्स्ट क्वेश्चन जो है उसका आंसर जो है वो ए रोल टॉप डेस्क था और सेकंड का जो आंसर है वो सीक्रेट ड्रॉयर में क्या था? तो a small tin box. And who did, who do you think had put it in it? किसने रखा हुआ होगा? तो भाई जिसने लेटर रखा है एनवेलप उन्हीं ने रखा गया होगा। So children, we will continue very soon in our next video. So till then, keep watching, keep learning, stay healthy. Goodbye.